नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार आओ नीज मैं ओम प्रकास सिंग कुछ स्वाहा डाल्मिया सेमेंट भारत लिम्टेड डाल्मिया भारत पाउंडेशन रोताज सेमेंट वर्क्स द्वारा एक दिवसी हेल्थ कैम का आयोजन ग्राम पंचाज बंजारी में किया गया हेल्थ कैम की शुरुआत डाल्मिया सेमेंट भारत लिम्टेड रोताज सेमेंट वर्क्स के उनियन हेड स्री लोकेश कुमार बहती प्लांट एच आर हेड संजैजा मुखिया अली हैसन राजेश सी बीडी सी डाल्मिया के डॉक्टर पवन उपद्यायम डिस्टिक हेल्थ देहरी के डॉक्टर द्वारा किया गया हेल्थ कैम में तीन डॉक्टर सुगर जांच हेमोग्लोबिंग जांच बलड़ प्रेशर की जांच दवाई वित्रन कोविंड डैंटिन का वैक्सिन दिया गया इससे उसर पर यूनिट हेट लुकेश कुमार बहती ने कहा कि इस हेल् केम्प में प्रात्विक स्वास्त के 77 ग्रामिन महिलाओं के हेमोगुलोबिन की भी जाच की गई जिससे की रोग का पता लगाया जा सके और उसका उपचार भी किया जा सके केम्प में महिला डॉक्टर पुरुष डॉक्टर दो नर्स वाच को कोबिड टेस्ट और वैक्चिन की टीम काज कर रही थी रिपोटिंग के वक्त कुल 250 लोग केम्प तक पहुँच कर जाच करवा चुके थे बताया गया है कि दिनांग 10 सितंबर को बंजारी में ही डाल्मिया भारत फाउंडेशन दोरा हेल्थ केम्प की सुविधा जारी रहेगी डाल्मिया सेमेंट भारत लिम्टेट की सामाजिक सका डाल्मिया भारत फाउंडेशन निरंतर ग्रामेंड विकास के कार्ज में जिमेदारी पुरुमक कार्ज कर रही है उक्तबाते उनित हेड्ट सिरी लोकेश कुमार बहेती ने जनकारी दी असिस भारती पुरी सदिक्चक रोहताज के निर्देशा नुदार जिले में पूर्ट सराब बंदी को सक्ति से लागो कराने के लिए शरावियों शराब करवारियों शराब माप्याओं शराब तसकरों के विरूद निरंतर विसेश चपमारी अभ्यान चलाया जा रहा है साथ ही सराब व्यवसायों सरावियों के विरूद विसेश निगरानी रखी जा रही है इस करम में आज दिनांक 10.09.2022 को जीले के विभिन थाना अंतरकत विसेश अभ्यान चलाया गया जिसमें निमने संख्या में शराबी को गिरफतार किया गया दरहट थाना अंतर्गत 13, डिरी नगर थाना अंतर्गत 5, दावत थाना अंतर्गत 5, संजोली थाना अंतर्गत 2, नासरी गंज थाना अंतर्गत 2, धरंपूरा थाना अंतर्गत 1 इस परकार कुल 28 सरावियों को गिरफतार किया गया है इस शंबन में वरुप्त के विरूद कान दर्ज कर अगरतर करवाई की जा रही है आसेश से भारती पुलिस सदिक्चक रोहतास के निर्देशा नुसार जिली में अबेद सराब के सेवन निर्वार बिक्री बंडारन परिवान शराब तसकरोष शराब व्यवसायोष शराब माप्याओ के विरूद कड़ी करवाई है तु बिसेश चप मारी अभियान चलाया जा रहा है इस करम में रोहतास पुलिस को गुप सुचना मिली कि कोचस थाना अतरगत कोचस वार नंबर 11 में अबेद सराब का बिक्री किया जा रहा है इस सुचना का सत्यापन अवस्यक करवाई के लिए थाना अदरगत कोचस थाना को पुलिस बल के साथ उक्ता थान पर चप मारी के लिए भेजा गया जहां सत्यापन चप मारी के दोरान अभियुकते गोरक चौदरी ग्राम असिया थाना नटवार शिरी मल चौहान उर्फ घरेलू चौहान ग्राम कोचस वार नंबर 11 थाना कोचस दोनों जिला रोहताज को कुल दू लिटर देशी महुआ सराब के साथ गिरपतार किया गया है इस शम्मन में कान दर्ज कर अगरतर करवाई की जा रही है दिनांग 1092-2022 को रोहताज पुलिस को गुप्ट सुचना में लिकी रोहताज थाना अंतरगत माधा के जंगल में अबैद सराब का निर्माण किया जा रहा है इस सुचना का सत्यापन अवस्यक करवाई के लिए पुलिस ने रिक्षक सहताना अद्यक्ष रोहताज स्थाना को पुलिस बल के साथ उक्सा स्थान पर शपमारी के लिए बेजा गया जहां सत्यापन अवस्यक्ष पमारी के दोरान लगभग एक हजार लीटर महुआ पास बरामद कर बिनिष्ट किया गया इस शंबंद में कांट दर्ज कर अगरतर करवाई की जा रही है दिनाक 99-22 को रोहतास पुलिस को गुप सुचना में लिगी चेनारी थाना अंतरकत ग्राम नरेना में अवैद सराब का बिक्री किया जा रहा है इस शुचना का सत्यापन हवाज से करवाई है तो थाना अदेक चेनारी थाना को पुलिस बल के साथ Ekतस्तान पर छपमारी के लिए बेजा गया जहां सत्यापनु छापमारी के दोरान अविप्ति श्याम सुन्दर राम, पिता बबन राम, गराम नरेना, ठाना नरेना जिला रोहतास को कुल पांच लिटर देशी सराब के साथ गरपतार किया गया है इस शम्मन में कान दर्ज कर अगरतर करवाई की जा रही है दिनांग 99-2022 को रोहतास पुलिस को गुप सुचना में लिकी नासरीगन ठाना गराम बढ़ियान नर के पास अबैद सराब का बिक्री किया जा रहा है इस सुचना का सत्यापन अवस्य करवाई के लिए ठाना अधेक्ष नासरीगन ठाना को पुलिस बल के साथ उक्त अस्थान पर छपमारी के लिए बेजा गया जहां सत्यापन च्छापमारी के दोरान अविप्त सांती देवी पती राजू भूईया गराम बढ़िया थाना नासरीकन जिला रोहतास को कूल दू लिटर देशी महुआ सराब के साथ गिरबतार किया गया है इस शम्मन में कान दर्ज कर अगरतर करवाई की जा रही है गिनांक 9-9-2022 को रोहतास पुलिस को गुप सुचना में लिकी दिनारा थाना अंतरगत गराम हरवन्सपूर में अबैज सराब का बिकरी किया जा रहा है इस सुचना का सत्यापन आवस्यक करवाई है तो थाना अदेक्ष दिनारा को पुलिस बल के साथ उक्ता स्थान पर शापमारी के लिए बेजा गया जहां सत्यापन शापमारी के दोरान अव्यक्त मंटु कुमार पिता अभिमन्नु सिंग गराम हरवन्सपूर थाना दिनारा जिला रोहतास को कूल तिल लीटर देशी सराब के साथ गिरपतार किया गया है इस सम्मन में कांट दर्ज कर अगरतर करवाई की जा रही है आफिस से भारती पुलिस से दिखचक रोहतास की निर्देशान उसार रोहतास पुलिस के दोरा जिले में अबैद खनन परिवहन पर पूर्त रूक थाम लगाने के लिए तीनों अनुमंडल अंतरगत अलग-अलग बिसेस टीम का गटन किया गया है बिसेस टीम के दोरा लगतार अबैद खनन एओं परिवहन में सनलिप्त खनन माफियाओं के विरुद करी करवाई के लिए बिसेस शपमारी अभियान चलाया जा रहा है इसी करम में डेरी नगर थाना मुफस्सिल एवं कारा कट थाना अंतरगत आज दिन आंक 10-92-2022 को रोतास पुलिस को सुचना मिली कि खनन माफियाओं के दोवारा अबैद खनन कर बालू का अबैद रूप से ढुलाई कर रहा है इस सुचना का सत्यापन में तोरित करवाई है तो उपरोक्त थाना दस को अपने अपने थाना के अन्य पुलिस पदधिकार्यों वा कर्मी के साथ थाना छेत्र में अबैद खनन के बिरूद सगन शपमारी करने है तो आवस्चक दिस्ता निर्देश दिया गया तद नुसार उपरोक्त थाना के दोरा अबैद खनन के बिरूद थाना छेत्र में छपमारी के दोरान डेरी नगर थाना डेरी मुफसिल थाना छेत्र से बालू लदा एक एक ट्रक्टर एम काराकट थाना छेत्र से अबैद बालू लदा दूट ट्रक्टर को जप्त किया गय साथ एक चालोग को भी गरबतार किया गया है इस शमन्द में नियमा नुसार कान दजकर अगरतर करवाई की जा रही है रोहतास पुलिस के द्वारा अबैद खननन परिवान के बिरूद लगतार कड़ी करवाई की जा रही है बिहार आओ नुज के लिए ओम प्रकास सिंग कु पोर्ट नमस्कार